स्वागत थे दोस्तों नाइक ब्लोग में और आज का इस ब्लोग में आप लोग को को मैं कत्रास गड़ दर्गा पुझा पंदाल को दिखा रहा हूँ और आप पीछे में पंदाल देख रहे हैं इससे पिछले वाले ब्लोग में मैं आप लोगों को दिखाया था कि यहां पे तैयारिया की इस तरह से चल रही थी और आज सब्तमी का दिन है सब्तमी का दिन में सकते हैं कि कत्रास गड़ में पंडाल बनके रेडी हो चुका है और देवी मा की परतिमा भी मैंने आपको इस ब्लोग में दिखाने वाला हूं तो उससे पहले आप हमारे चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा साथ-साथ बेलेकर को प्रेस कर दि चुका है और यह रहा है कत्रास गड़ का पंडाल का भी जो मेरे हिसाब से पूरा धनबाद अगर देखा जाए तो धनबास पूरा धनबाद में सबसे अच्छा जगह कत्रास गड़ मुझे लगा है और इसका पंडाल का अच्छा लगा है और आपको मैं पंडाल का भी तब बने रहे हमारे साथ और डेकोरेशन उससे पहले में दिखाना चाहता हूं कि किस तरह से डेकोरेशन किया गया है यहां पर अब देख सकते हैं डेकोरेशन काफी खुबसूरा थे यहां पर चारों तरफ फूल के धार लगाएं गये हैं और काफी अच्छा लग रहा है देखकर करके आप लोगों को भी आई होफ के अच्छा लग रहा होगा उसके बाद मैं आपको करीब में दिखाता हूं यहां पर भी कुछ फ्लावर्स इसको डिजाइन किया गया है और यह देखने के लिए उपर कभी में डेकरेशन दिखाना चाहता हूं अब देखिए उपर कभी डेकरेशन गेट में काफी ज्यादा काम हुआ है आप देख सकते हैं काफी खुबसूरत लग रहा है यह डिजाइन देखर करके चलिए मैं आप आप लोगों को पंडाल के अंदर का भीयू दिखाने के लिए जा रहा हूं अब देख सकते हैं यह पंडाल का भीयू है और काफी खुबसूरत लग रहा है यह पंडाल और देख सकते हैं सिलिंग काफी सुन्दर लग रहा है डिजाइन किया गया सिलिंग को और कुस जूमर भी लगे हैं अगर लाइट ओन हो जाती तो साइद यहां देखने से आप लोगों को लगता कि कहीं महल में हम गुसेव हैं क्योंकि यह बिल्कुल महल के अकृति से बनाया गया है इस डिजा और यह रहा आपके सामने मातारानी का परतिमा थोड़ा सा लाइट का कुछ है कम जोरी यहां पर रिजन से अगर लाइट होती तो साइद आप लोगों को क्लियर दिखाई देता है यहां फिर भी मैं आपको ब्राइटनेस बढ़ा करके दिखा रहा हूं साइद आप लोगों काफी सुन्दर लग रहा सीलिंग का डिजाइन लेगा है अधार फिर से मैं यहां के खुब्सूरत डिजाइनों को दिखा रहा हूं जो पजड़ के पेड़ की जिस इस डिजाइन को बनाया गया है काफी खुब्सूरत लग रहा है यह फलावर्स और उपर का जो गेट है औ और इस gate पर भी जो डेकोरेशन हुआ है। आफ रहा है काफी खुब सुरत लग़ा है यह डेकोरेशन को भी देख रहे होंगे यहाँ पर कि सो दोस्तों देख सकते हैं कि माता रानी गप्त है ह Schönב शुरू हुशू कर दर्सन करने के लिए माता के सब्किन तक्रूब करना चाते हैं SAQ incr घरों में दिखा सके दोस्तों को भी दिखा सकें और काती अच्छा लगता है लोग यहां पर जब दर्शन करने के लिए कुछ भगत लोग भी आये हैं माता रानी का दर्शन करने के लिए तो फ्रेंड्स लाइटे ओन हो चुकी है और आपको मैं यहां का लाइट का नजारा दिखाना चाहता हूं कि किस तरह से लाइटों से जगमगा उठी है यह पंडाल और मैं आपको पंडाल के करीब भी लेकर के चल रहा हूं और कुछ सेलफी फुटेज भी लिया जा रहा है य देखने में आप देख सकते हैं कि चारों तरफ का भी नजारा कितना खुटसूरत लग रहा हूं और आप लाइटिंग देख लिजिए यहां का लाइटिंग काफी अच्छा लगएगा लाइट और यह रहा डेकुरेशन लाइट और मातारानी का दर्सन कर सकता आप यहां से और दोस्तों अब देखें किस तरह से इस पंडाल को बनाया गया है एक महिने के तयारी के बाद यह पंडाल तयार हुआ है और भक्तो का आना जाना आगमन सुरू हो चुका है मातारानी का दर्सन को लिखर के और मैं यहां से फिल्ड का भीव दिखाना चाहता हूं चारों त चोटी दुकाने लगी हुई है और कलाकर्ति की अगर बात किया जाए तो बहुत अच्छा लग रहा है कलाकर्ति यहां का अर्मा कॉल से इसको बनाया गया है तो दोस्तों कैसा लगा आप लोगों को कत्रासगर का पंडाल का भीव अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरू कर लिजेगा और वीडियो को ज़्यादा सेयर आवसी करें क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो कत्रासगर नहीं आ सकते हैं तो उनके लिए आप सेय शुरू बताए कि वीडियो कैसा लगा और हमारे चैनल पर फर्स टाइम आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा तो चलिए दोस्तों जल्द मिलेंगे कि नियू ब्लॉग में माता रानी के ब्लॉग में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें जय हिं जय भारत जय जर कि वीडिया मता